और अगर बाद में लेना चाहते है तो उसमें आपको 10% और भी डिसकॉंट मिल जाएगा जो प्राइज बोलागा या मैंने जो रखा है कालेक्शन या आपको 22-25,000 के अंदर आ जाएगा और यह देखिए देल इंस्पारण 5000 स्रीज आई 7 का 10 जनेरेशन का प्ले सकते हैं यह दो खोड़िए भी आपको मिल जाता है यह माई का ओप्षन है डेल का आई 5 11 जनेरेशन 15 का यह आपका HP Elite Book है यह पिंग प्रेंड मिल जाता है आई 7 का 6th generation है आई 5 का 8 generation है 180 डिग्री है 5400 का मॉडल है और 15,000 13,000 12,000 इह आपको मिल जाता है आई 5 का 6 generation है प्रेंट्स वेल्कम बैक तो माई यूटूग चैनल आज हम फिर से आ गया है आइडी प्लाजा और आप के लिए लेकर रहे हैं बहुत लेटिस्ट और कम रेंज वाला लाप्तोप गिर्मिंग लाप्टोप है आइड वाइड में लेना है बहुत कस्टमरों कर डिमांड होता है कि 15,000 में ते 8GB RAM के 56GB SSD चाहिए और आइड वाइड को प्रोसेसर चाहिए जिसने अप इडिटिंग कोडिंग सारा कुछ कर भाए तो उस टाइप का भी हम लाप्टप लेका है है हल्ट कान्फिग्रेशन में ल और अगर बल्ग में लेना चाहते है तो उसमें आपको 10% और भी डिसकॉंट मिल जाएगा जो प्राइज बोला जा रहा है तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम गेमिंग लाप्टप से यह देख लीजी यह आशुस का टफ गेमिंग लाप्टप है ठीक है यह सब अग यह आपका इसर करना ही प्रोफाइल है और भी मॉडल लेना है यह मैंने जो रखा है कालेक्शन यह आपको 22-25,000 के अंदर आ जाएगा और यह लैनम होका है ठीक है इसमें 1650 ग्राफिक मिल जाता है यह आपको 8GB RAM बढ़ा सकते हैं अप्ग्रेडेबल है 8GB करना है 16GB करना है स जो भी कामें वो सारा हो जाएगा इससे भी लेटिस्ट में लेना है अगर आपको बचेट और बढ़ाकर अच्छा और बेटर कॉन्फिक्रेशन लेना है वो भी हमारे पास अविलेबल है गेमिंग में बहुत सारा इस्टोप यह देल इंस्पारण 5000 स्रीज i7 कर 10 जनेरेशन साथ ही आपको इन्वीडिया डेलिकेटे 2GB ग्राफिक है 8GB रान 512 SSD के साथ है कंडिक्शन देख सकते है फुल मैटल बॉड़ी के साथ मिल जा रहा है आपको 15.6 इंच में यह अगर आप हमारे सॉप से पर्चेस करना चाहते है यह आपको 32-35,000 के अंदर नीं किल जाएगा और साथ ही हमारे पास हमारे शॉप से आपको वारंटी बिल और चार्जर वर्फ सारा कुछ रहेगा तो आपको अगर लगता है जिसी यूजर के लिए नहीं हो पारत तो भी रिप्लेजमेंट रहता है तो सारा ओक्शन आपको मिल जाता है ठीक है तो यूज लाप्टप है अगर अगर आपको लग रहे है कि नहीं आपको बजट जादा हो जा रहा है तो आपके लिए एक और ऑप्शन है आप बजान अगर कार्ड है तो भी आप यूजर कर सकते यूजर कर सकते यूजर के ले सकते तो हमारे शॉप में यूजर लाप्टप में भी आपको मिल जाता आपको में जाता है 26-28,000 के अंदर और ये है डेल का i5 11 generation 15.6 इंच है इसमें 8GB रहा में 1GB हर्डिक्स और 256GB SLT के साथ है कंडिशन सभी का देख सकते हैं एक भी स्क्राचस आपको नहीं मिलेगा ये अगर आप पार्चस करना चाहते हैं ये आपको आजाएगा 32-35,000 के अंदर में जाएगा और ये है लैनवो i3 का 11 generation ये वारंटी के अंदर है इसमें अभी आपको 11 month service center से वारंटी आप कबार कर सते हैं और हमारे शॉक से रहे गाई इसमें आपको 8GB M 512GB SLT के साथ है लैनवो 15.6 inch ये अगर आप पार्चस करना चाहते है i3 11 generation अंडर वारंटी ये आपको मिल जाएगा 22-25,000 के अंदर चलिए अगर आपको commercial piece में लेना है HP e-book तो आपको 15,000 में i5 चाहिए 8GB RAM चाहिए वाक्षान आप देख सकते हैं बहुत ही lightweight है easy to carry है 8GB RAM तो 56GB SSD के साथ है i5 6 generation 13.3 inch का है कि कहिए अगर आप रेना चाहते हैं आपको 15,000 में मिल जाता है model है latitude e-7270 आप शॉप पे आकर बोल सकते है कि मैंने ये वीडियो में आपका ये प्राइस देखा था ये model इसलिए मैं आपको model बता रही हूँ ये आपको 14-15,000 के अंदर ही मिल जाएगा ठीक है और ये है आपका i7 6 generation इसमें same configuration है 8GB RAM 256GB SSD HP Elite Book है ठीक है बहुत ही lightweight है आराम से carry कर सकते हैं कोई भी काम है i7 का processor मिल रहा है HP में लेना है commercial HP Elite Book ठीक है ये आपका HP Elite Book है fingerprint मिल जाता है i7 6 generation है commercial piece में है condition देख सकते हैं 13.3 size है आपका lightweight है easy to carry ये अगर आप purchase करना चाहते है ये आपको मिल जाता है 15-16000 के अंदर i7 का processor अब अगर आपको लेना है 15-16000 के अंदर i7 का processor अब अगर आपको लेना है 15-16000 में थोड़ा display बड़ा चाहिए आपको ठीक है तो edit करने के लिए थोड़ा display चाहिए देन आप ये पर्चस कर सकते i5 5th generation 8GB 256GB SSD के साथ है ये भी latitude का E5450 का model है ये अगर लेना है कि हां मेरे पास budget है मुझे थोड़ा अटाच में चाहिए तो ये model आप बेकुल देख सकते i5 का 8 generation 180 degree है 5400 का model है इसने आपको ठाच मिल जाता है 8GB RAM को 56GB SSD के साथ है ये भी 13.3 inch है तो ये अगर आप पर्चस करना चाहते है ये आपको 22-24000 में आ जाएगा और दोस्त अगर आपको 10 के अंदर चाहिए ये आपको i3 का 3rd generation है 4GB RAM 500GB HDX के साथ मिल जाता है SSD Upgradable है आप बढ़ा सकते है ये सबगर आप पर्चस करना चाहते है ये आपको 7-8000 के अंदर ही मिल जाता है 5000 में डूल फोड़ाता है बची के लिए लेना है कम ये उसके लिए लेना है वो जाता है i5 का 6th generation ये आपको 13-14000 के अंदर आ जाएगा 8GB RAM 120GB HDX और 128GB के साथ तो कलेक्शन हमारे पास बहुत सारा है आपको अपडेट मिलता रहता है 2-3 वीडियो अपडेट करते हैं सिर्फ आपके लिए कि हमारे पास जो भी न्यू कलेक्शन आ रहा है आपको किसी भी ची किरे आपके पास